Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Last में मैंने एक वीडियो बनाया था PSW के बारे में, तो PSW कैसे अप्लाई करना है, स्टेप बाय स्टेप पूरी प्रोसेस थी। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आप जाके देख सकते हैं। और उसके बाद मुझे वही वीडियो से बहुत सारे सवाल आ रहे हैं इंस्टाग्राम पे और मैसेजेस भी हो रहे हैं, कमेंट भी आ रही है कि डिपेंडेंट के बारे में क्या करना है। uh, बहुत सारी कन्फ्यूजन है। तो वन बाय वन एक काम करता हूँ, मैं ये वीडियो में सारी कन्फ्यूजन क्लियर करता हूँ तो आपको ईजी रहेगा Dependent visa कैसे अप्लाई करना है। और इस सबसे पहले मुझे एक और इम्पोर्टेंट चीज़ डिस्कस करनी थी कि मुझसे रीच करने के लिए मैंने बहुत सारे वे रखे हैं। व्हाट्सअप ग्रुप बनाया हुआ है, आप मेरे व्हाट्सअप ग्रुप के लिंक के थ्रू अगर व्हाट्सअप ग्रुप में ऐड होते हो तो कोई भी सवाल आप कर सकते हो वहाँ पे। इवन इंस्टाग्राम है, इवन लिंक्डइन का प्रोफाइल भी रखा है, बहुत सारे वेज है, आप मुझे रीच आउट कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। बट इसके उसके बाद भी काफ़ी सारे सवाल ऐसे होते हैं जो डिस्क्रिप्टिव होते हैं, जिसका आंसर मैं एक लाइन में दो लाइन में नहीं आ सकता। जिसका प्रॉब्लम यह है कि मुझे या तो उनको कॉल करना पड़ेगा या तो मुझे कॉल करना पड़ेगा, ये प्रॉब्लम हो रही है। अभी मैं शुरू शुरू में ये चीज़ करता भी था, मैं नंबर्स प्रोवाइड कर रहा था, मैं काफ़ी सारी चीज़ें कर रहा था लोगों के लिए कि भाई उनका अगर प्रॉब्लम है, डाउट है तो एक लाइन में क्लियर नहीं हो रहा तो ऑब्वियसली मुझे कॉल करना पड़ेगा। अब प्रॉब्लम क्या हो रही है, मैं वो करने के बाद भी दस पंद्रह मिनट आधा घंटा देने के बाद भी रिपीटेटिव सिली क्वेश्चंस आ रहे हैं जो इतने रिलेवेंट नहीं होते, जो क्वेश्चंस और जो क्वेरीज ऐसी है जो इजीली नॉर्मल वो गूगल कर लेंगे तो भी मिल जाएगी। अब मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि यार चलो वो सब चीज़ आप खुद से कर लो जो नहीं समझ आ रहा है। अगर नहीं समझ आ रहा है बोल सकते हो, पूछ सकते हो, बट जब अगर बंदा कोई अगर आपको टाइम देके अगर कुछ कर रहा है, दस पंद्रह मिनट का कॉल निकाल रहा है जॉब से या कुछ भी कॉलेज से या फिर अपने टाइम से, तो आपको इंपॉर्टेंस देनी पड़ेगी वो चीज़ को भी। तो मैंने इसीलिए बोल रहा हूँ, अगर आपको नॉर्मल क्वेरीज है कुछ है, जो छोटा अगर क्वेरीज होता है तो आपको गूगल पे मिल जाना है, बट अगर कुछ भी है अगर स्टिल आपको नहीं मिल रहा है तो आप मुझे, मैंने बोला वैसे वो तरीके से आप मुझे रीच कर सकते हो। उसके बाद मैंने एक चीज़ सोची है, आ, मैं सोच रहा हूँ कि पेड सर्विसेज ला रहा हूँ। I am not sure, अगर हो गई, मैं फाइनल हो गया तो वही यही वीडियो में मैं डाल दूंगा जो वन ऑन वन consultation होगा। तो उसमें मैं क्या करने का सोच रहा हूँ, अराउंड मैं फिफ्टीन मिनट्स या थर्टी मिनट्स का टाइम दूंगा, जिसके अंदर आप कभी भी मेरा स्लॉट बुक कर सकते हो। लेट्स सी कब टाइम मिलेगा मुझे, I don't know, I am not sure because job वगैरह ऊपर नीचे रहता है टाइम वगैरह, maybe Saturday Sunday, maybe week days, कभी भी कुछ भी हो सकता है। तो मैं क्या करूँगा, मेरा ईमेल आईडी भी डालूंगा और मेरा जो स्लॉट्स वगैरह बुक करने का एक सिस्टम लाऊंगा, अगर होता है तो मिल जाए तो ठीक है, तो वो कर लेंगे। तो अगर यही वीडियो में होगा तो मैं डाल दूंगा। तो उसमें होगा क्या, मैं पंद्रह बीस मिनट का या आधे घंटे का आपको टाइम दूंगा, उसका एक फिक्स चार्जेस रखूँगा। I am not sure कितना चार्जेस रखने वाला हूँ क्योंकि मैं खुद का टाइम इन्वेस्ट कर रहा हूँ और ये करने का भी रीज़न ये है, मैं फ्री में कर सकता हूँ, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट करने का सबसे बड़ा रीज़न ये है, अगर मैं फ्री में रख दिया ना तो ऐसा होगा कि वो बहुत सारी रिक्वेस्ट आना स्टार्ट हो जाएगी, जिसमें वापस अगेन अगेन वही चीज़ होगी कि भाई जिसको ज़रूरत नहीं थी, जिसने सिली क्वेश्चन थे, जिसके इतने इंपॉर्टेंट क्वेरीज नहीं थी, वो भी आ रही थी। अब उसमें जो जिसका इंपॉर्टेंट होगा वो उसका रह जाएगा। तो सेम चीज़ हो रही है मेरे अभी अभी फ़िलहाल भी जो डीएम्स वगैरह आते हैं उसमें यही चीज़ हो रहा है, जो इंपॉर्टेंट होता है वो रह जाता है समटाइम, बट ट्राई करता हूँ, मेक श्योर करता हूँ कि मैं सारी चीज़ों का आंसर कर दूँ। सो, इसीलिए ये चीज़ ला रहा हूँ। तो इसमें क्या होगा, फिल्टर आउट हो जाएगा सारा जो सिली क्वेश्चंस है या जो कोई ऐसे ही नॉर्मल कमेंट्स कर रहा है, नॉर्मल जो कुछ भी कर रहा है, जो इजीली रीच आउट हो सकती है चीज़ें और जो इजीली रीच आउट नहीं हो सकती है, उसके लिए वो लोग स्पेसिफिकली ये चीज़ अगर परचेज करके आ रहा है तो ऑब्वियसली बंदा कोई इंपॉर्टेंट होगा, कोई जेन्युइन क्वेरी होगी, जेन्युइन चीज़ होगी तभी आएगा। तो मैंने इसीलिए ये चीज़ रखी है। मैक्सिमम थर्टी मिनट्स ही होगी या फिर फिफ्टीन मिनट्स हो सकती है, वॉट जो भी है, बट उसके अंदर मैं सारा उनको आ, उनका क्वेरी जो भी होगा वो सारा मैं सॉल्व करूँगा, चाहे वो स्टूडेंट वीज़ा की प्रोसेस हो, चाहे यूनिवर्सिटी का सिलेक्शन में कुछ अगर प्रॉब्लम हो रही है, सारी यूनिवर्सिटी में मुझे नहीं पता है, बट जितना हो पाएगा मैं सारी चीज़ें सॉल्व करूँगा। इवन जॉब्स वगैरह यहाँ पे कैसे क्या कर सकते हैं, बेसिक से बेसिक चीज़, अकोमोडेशन वगैरह में कुछ अगर हेल्प चाहिए, अगर मेरे से कुछ होता है तो मैं ट्राई करूँगा वट एवर। इवन यूके में आने के बाद भी अगर कहीं पर कुछ प्रॉब्लम होती है, फंसते है, कुछ भी है, तो मैं वो उनको सपोर्ट करूँगा। तो ये चीज़ें सारी मैं ओवरऑल बेसिक चीज़ें बताऊँगा। और उसके बाद भी वो सब कुछ ख़त्म करने के बाद भी अगर उनको सेटिस्फाइड नहीं होते हैं सवाल जवाब से कुछ भी अगर, तो फिर मैं मेक श्योर करूँगा कि अगर वो डिससेटिस्फाइड है तो मैं सारा जो भी पैसा उन्होंने दिया भी है, अगर मैं पेड सर्विस रखता हूँ तो मैं रिफ़ंड कर दूँगा, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है अगर वो सेटिस्फाइड नहीं है तो ऑब्वियसली। साथ ही साथ मेरे को ये चीज़ भी डिस्कस करनी थी, काफ़ी सारे मेरे यूट्यूब के मैं चैट्स देखता हूँ, डेटा देखता हूँ, तो डेटा से पता चल रहा है कि बहुत सारे लोग वीडियोज़ देख रहे हैं, पर प्रॉब्लम ये आ रही है कि लोग कोई लाइक नहीं कर रहा है, कोई सब्सक्राइब नहीं कर रहा है। अब सीधी बात है, अगर आपको वीडियो पसंद आया है, अगर कुछ आपको इनपुट मिला है, उसमें वैल्यू मिली है, तो लाइक करने में कुछ जाना नहीं है आपका, सब्सक्राइब करने में कुछ नहीं जाना है। अगर आप लाइक और सब्सक्राइब करोगे तो मेरे लिए ये हो जाएगा, मुझे मोटिवेशन मिलेगा कि मैं और वीडियोस बनाऊं, और कुछ कंटेंट डालूं, कुछ और रिसर्च करूं और और इन्फॉर्मेशन लाऊं जो कहीं ना कहीं आप लोगों को हेल्प हो। सो, अगर आपको कुछ भी अगर सही लगता है, सही कुछ भी कंटेंट भी थोड़ा भी अगर लगता है कि हाँ सही है, वीडियो सही है, so please like and subscribe करते रहिए। तो क्या होगा, मुझे कंटिन्यूस मोटिवेशन मिलता जाएगा। और ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए let's get start the video first. So so, सबसे पहली चीज़ ये है कि Dependent visa जो application होगी वो अलग से application होगी। जैसे हमने मेन एप्लीकेंट की की थी application, सेम वैसे ही तरीके से होगी, दोनों एक साथ नहीं होती है। तो ये कंफ्यूजन है सारे लोगों में कि यार कैसे application करनी है। तो पहले मेन एप्लीकेंट की application होगी, उसके बाद ही Dependent की होगी। अब Dependent में कोई भी आ सकते हैं, आप वाइफ भी आ सकते हैं या चिल्ड्रन भी आ सकते हैं, तो आपको उस हिसाब से application करनी है, पहले मेन एप्लीकेंट then Dependent, तो उसका उसके बाद ही application हो पाएगी। सेकेंड थिंग, फीस के बारे में। फीस का ये है कि जो भी फीस रहेगी, जैसे फीस है मेन एप्लीकेंट की 715 समथिंग visa फीस है और 624 आपका है IHS फीस। तो IHS और visa फीस दोनों सेम रहेगी Dependent के लिए भी।
थर्ड थिंग, आप जब भी Dependent visa अप्लाई करने जाओगे तो आपको मेन एप्लीकेंट का एप्लीकेशन नंबर की ज़रूरत पड़ने वाली है, तो ऑब्वियसली वो भी चाहिए होगा। तो जब भी वो डालोगे तो उसके अंदर वो सिंक कर देगा सारा डेटा आपका, तो मेन एप्लीकेंट के साथ सिंक होने से आपका एलिजिबिलिटी उसमें दिख जाएगा और आपकी एप्लीकेशन प्रोसेस पूरी स्मूथ हो जाएगी। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, ऐप्स के थ्रू आइडेंटिटी चेक कैसे करना है। जो बीआरपी आपका स्कैन करना आता है उसमें बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ रही है काफ़ी सारे लोगों को, इवन मुझे भी आई थी। तो उसके अंदर काफ़ी सारे मॉडल्स वाइज प्रॉब्लम आ रही है, models in this in terms of mobile wise. जैसे उसमें दो टाइप के मोबाइल यूज़ करना है, या तो एंड्रॉइड या तो आईफोन या एप्पल वगैरह यूज़ करना है। तो एप्पल से मैंने ट्राई किया था, मल्टीपल मोबाइल यूज़ करे थे, बट उसमें नहीं हो रहा था, शायद कुछ ना कुछ प्रॉब्लम आ रहा था एप्पल की तरफ से, या तो फिर उसमें सपोर्ट नहीं हो रहा था। सो, मैंने ट्राई किया फिर एंड्रॉइड में, तो एंड्रॉइड में हो गया था ईजिली। बट एंड्रॉइड में भी आपको ये चीज़ ध्यान रखना है कि एनएफसी स्कैनर वाला होना चाहिए। जैसे हम वाईफाई से वगैरह से जो कनेक्टेड होता है मोबाइल के अंदर, लेट से अगर हम डिजिटल पेमेंट करते हैं वॉलेट के थ्रू, तो वैसे वो स्कैन होना चाहिए, स्कैनर होना चाहिए मोबाइल के अंदर। जैसे एप्पल वगैरह में एप्पल वॉलेट तो होता ही है, बट एंड्रॉइड में भी ऐसे स्कैनिंग के लिए एनएफसी कोड होता है, तो वो आ, क्या बोलते हैं कि वो होना चाहिए। अगर वो है तभी वो स्कैन कर पाएगा। मोस्ट प्रॉब्ली जितने भी नए मॉडल्स है, सैमसंग के हो गए, वन प्लस के हो गए, सारे मोबाइल्स में ये ये सारी फैसिलिटीज़ अवेलेबल है, तो वो स्कैन ईजिली हो पाएगा उसमें। अब वो स्कैन कैसे करना है मैं आपको एक छोटा सा नॉर्मल डेमो दे देता हूँ, बिकॉज मैंने वो वाले वीडियो में भी, पहले वाले वीडियो में भी, जो PSW वाला वीडियो था उसमें भी नहीं दिया था, और काफ़ी सारे लोगों को कन्फ्यूजन थी, उसके लिए मुझे स्पेसिफिकली कॉल कर रहे थे लोग, जो जो भी मेरे नोन लोग हैं वो लोग मुझे सीधा डायरेक्टली कॉल कर रहे थे, इवन इंस्टाग्राम पे भी कॉल कर रहे हैं, मैसेज कर रहे हैं। तो इसीलिए मैं स्पेसिफिक आपको छोटा सा डेमो देता हूँ। वो डेमो नॉर्मल मतलब एक आ, मेरे पास एक एक्स्ट्रा डिवाइस पड़ा है, उसमें कैसे क्या करना है वो बता देता हूँ। मैंने एप्लीकेशन से नहीं बता रहा हूँ, नॉर्मली बता रहा हूँ। सो ये रहा मेरा बीआरपी कार्ड। अब बीआरपी कार्ड में करना क्या है आपको, जैसे ये मेरे पास एक्स्ट्रा एक डिवाइस है, ठीक है, एंड्रॉइड डिवाइस है, तो आपको करना क्या है कि एक बार आपने जैसे ये फ्रंट और बैक का जो फोटोज़ ले लिया है जो आइडेंटिटी ऐप के अंदर, फिर जब जो स्कैनिंग आता है ना, स्कैनिंग में दिक्कत आ रही है, तो जैसे लेट से लोग क्या कर रहे हैं कि अभी ऐसे स्कैनिंग के लिए रखा फ़ोन, अब स्कैनिंग के लिए फ़ोन रखते हैं तब उसमें यहाँ पे एक नोटिफिकेशन आता है कि मूव फॉरवर्ड या मूव बैक। तो उसमें होता क्या है कि जब स्कैन हो रहा है तभी ये नोटिफिकेशन आने की वजह से लोग क्या कर रहे हैं, स्कैन होते होते ये मूव कर रहे हैं। तो मूव करने से हो क्या रहा है कि वो स्कैन नहीं हो पा रहा है। आपको ये चीज़ नहीं करनी है, वो गलत नोटिफिकेशन आ रहा है या पता नहीं क्या चीज़ हो रही है उसमें। आपको एक ही चीज़ ध्यान रखनी है, जब भी स्कैन करना स्टार्ट करे मोबाइल तो आपको ये फ़ोन रख दिया और जैसे इसके ऊपर स्कैनिंग स्टार्ट हो तब उसको छोड़ दो फ़ोन को, ठीक है। तो जैसे ही आपने ये फ़ोन छोड़ दिया, यहाँ पे स्कैनिंग स्टार्ट हो गया, तो ऑटोमेटिकली स्कैन हो जाएगा और फिनिश हो जाएगी प्रोसेस, तो उसमें आपको ज़्यादा कुछ आएगा ही नहीं। तो ये चीज़ आपकी सिंपली प्रोसेस है और आपको ऐसे ही करना है, बस जब भी स्कैनिंग स्टार्ट हो तब फ़ोन छोड़ दो, या तो फिर ऐसे पकड़ के रखो जब भी स्कैन स्टार्ट होता है। अगर स्कैन नहीं हो रहा है तो थोड़ा मूव फॉरवर्ड करो, जैसे ही स्कैनिंग स्टार्ट हो फिर अटक जाओ वहाँ पे, फिर आपको प्रोसेस होने देनी है, तो वो हो जाएगा, तो तुरंत ही हो जाएगा और आइडेंटिटी चेक आपका ईजिली हो जाएगा।
और एक बहुत ही बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ लास्ट में बहुत ही ये जगह पे सब लोग फंसते हैं, सब लोग कंफ्यूज होते हैं करना क्या है। जैसे ही आप एप्लीकेशन फ़ीस पे करते हो उसके बाद होता क्या है, IHS की फ़ीस भरने का ऑप्शन आता है। अब IHS की फ़ीस जब भरने का ऑप्शन आता है तब प्रॉब्लम क्या होता है कि डिपेंडेंट के केस में ये चीज़ हो रही है कि या तो वो लोग ज़ीरो फीस लेके एप्लीकेशन आगे हो रही है, या तो फिर 50% या 40% 30% वट एवर एक, एक अननोन अमाउंट है, कोई भी कोई भी अमाउंट ले रहे हो। लेट से अगर ट्वेल्व £1248 अमाउंट लेनी है तो 300 पाउंड ले रहे हैं, 500 पाउंड ले रहे हैं, या फिर जीरो अमाउंट भी ले रहे हैं। तो वैसे अगर वो जा रहा है तो आपने कोई गलती नहीं की है, क्योंकि काफ़ी सारे स्टूडेंट्स यहाँ पे ही स्टक होते हैं डिपेंडेंट वगैरह, और मुझे मैसेज वगैरह कर रहे हैं कि यार ये इतना ही फीस ले रहा है तो क्या हमने गलती की है एप्लीकेशन में, तो दो बार एप्लीकेशन भरते हैं तो ये ज़्यादा मजदूरी हो जाती है। तो मैं आपको वही सजेस्ट करूँगा, आपने कोई गलती नहीं की है, वो लोग फीस कम ले रहे हैं खुद से ही, या तो फिर जीरो फीस ले रहे हैं, वट एवर जो भी रीज़न है उनका, तो वो आप क्लिक करके ओके करके जाने दीजिए, तो आगे चला जाएगा और फिर आपकी एप्लीकेशन सबमिट हो जाएगी। अब सवाल ये आता है कि आपकी रिमेनिंग फीस भरनी कब है। आपका जब भी मेन एप्लीकेंट का वीज़ा आएगा ना, मुझे जहाँ तक पता है उसी दिन आपको ये वीज़ा रिमेनिंग फीस भरने के लिए पेमेंट का रिमाइंडर आएगा, बाकी अलग से नहीं आना है। मोस्ट प्रोबेबली सबका यही हुआ, इसलिए मैं उस हिसाब से बोल रहा हूँ, क्योंकि जैसे मेरा जिस दिन वीज़ा आया तो मेरे वाइफ का भी जो भी रिमाइंडर आया था पेमेंट का उसी दिन आया था, इवन मेरे फ्रेंड्स वगैरह का भी उसी दिन आया था। तो मुझे पता है कि उसी दिन ये लोग भेजते हैं, या फिर जल्दी भी भेज सकते हैं, बाद में भी भेज सकते हैं, तो आपको टेंशन नहीं लेना है। वो देर आर पॉसिबिलिटीज़ कि भाई दस दिन के बाद आए, पंद्रह दिन के बाद आए, महीने बाद भी आए, तो ये पूरा प्रोसेस उनके ऊपर है। तो आपको ये चीज़ ध्यान रखना है, जब भी वो आएगा रिमाइंडर तब आपको फुल फीस पे कर देनी है, देन आपका वो PSW अप्लाई हो गया होगा डिपेंडेंट का, देन आपका वीज़ा आएगा। लगभग ये लोग टाइम देते हैं एट वीक का ड्यूरेशन, काफ़ी लोगों का दो वीक में आता है, एक वीक में आता है, और काफ़ी लोगों का दो दो तीन तीन महीने तक नहीं आता है। तो ये that totally depends on them, so हम कुछ बोल नहीं सकते। काफ़ी सारे मुझे स्टूडेंट्स बोल रहे हैं कि यार इतने दिन हो गए, 58 डेज हो गए, अभी तक वीज़ा नहीं आया, बट उसमें कोई कुछ नहीं कर पाएगा। अगर आपको ज़्यादा ऐसा लग रहा है कि यार ज़्यादा टाइम हो गया है तो आप एक ही चीज़ कर सकते हो कि UK, UKVI को कोई भी तरीके से आप कॉन्टेक्ट करो, या तो ऑनलाइन नंबर देख के, या तो email ID, I don't know email ID है उसका कोई भी यहाँ पे कॉन्टेक्ट कर पाए। तो that's it for the day. और स्टिल अगर आपको कोई भी क्वेरीज है related to dependent, related to PSW, anything कुछ भी है, इवन स्टूडेंट वीज़ा कुछ भी है, तो आप मुझे सीधा डायरेक्टली ईमेल कर सकते हो, इवन इंस्टा पे चैट कर सकते हो, टेक्स्ट कर सकते हो, कुछ भी कर सकते हो। और आई होप कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो please like and subscribe the channel and thank you.